मैं समझता हूँ sahitya academy ने भूल सुधार किया है। इससे संजीव जी के व्यक्तित्व में या संजीव के कृतित्व में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। sahitya academy ने जो है कुछ अपनी जो है पिछले दिनों जो उसमें गिरावट आई है, जो उसकी प्रतिष्ठा में कमी आई है, मैं समझता हूँ कि उसका एक भूल सुधार के रूप में इस, इस कदम को मैं मानता हूँ। sahitya academy के पुरस्कारों का, खासकर हिंदी में जिस तरह से पुरस्कार दिए गए हैं, उसका जो इतिहास रहा है वो एक सच है कि एक सवर्ण मानस जो है काम करता रहा है और ये अकारण नहीं है कि हिंदी का इतने श्रेष्ठ कथाकार फणीश्वरनाथ रेणु को ये पुरस्कार नहीं दिया गया, राही मासूम रजा को नहीं दिया गया, दूसरे अल्पसंख्यक समुदाय के लेखकों को नहीं दिया गया, अब्दुल बिस्मिल्लाह को नहीं दिया गया, राजेंद्र यादव को नहीं दिया गया, या जो है मुर्कहिया के लेखक प्रोफेसर तुलसीराम को या ओम प्रकाश वाल्मीकि जो जूठन के लेखक हैं, यानी बहुत महत्वपूर्ण कृतियां हैं। बहुत तो एक जो एक पुरस्कारों में जन जनतांत्रिकता होनी चाहिए, जो समावेशित समावेशिता होनी चाहिए, उसका अभाव रहा है।
नमस्कार, मैं हूं Ajay Prakash. दोस्तों, कल साहित्य अकादमी पुरस्कार की घोषणा हुई। उसमें अलग-अलग भाषाओं के लोगों को, अलग-अलग साहित्यकारों को पुरस्कृत किया गया। उसमें सबसे प्रचलित और प्रसिद्ध नाम हिंदी साहित्यकार संजीव का था, जिन्हें उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए इस साल का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। यह पुरस्कार उनके उपन्यास पर मिला है। वह एक चर्चित संपादक और उपन्यासकार रहे हैं। हालांकि हिंदी में पुरस्कारों को लेकर विवाद भी होते रहे हैं। ऐसे में साहित्य अकादमी का पुरस्कार ऐसे वक्त में मिला है संजीव को, जबकि कहा जा रहा है कि भारत की मौजूदा केंद्र सरकार लगातार अभिव्यक्ति की आजादी पर चोट कर रही है। ऐसे में पुरस्कार लिया जाना, पुरस्कार की राजनीति और संजीव को पुरस्कार दिया जाना कितना महत्वपूर्ण है और कितना आलोचनात्मक, इन सारी बातों को समझने के लिए हमारे साथ इस वक्त हिंदी के चर्चित और प्रसिद्ध आलोचक Virendra Yadav हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि हिंदी साहित्य के इस पुरस्कार का किस मायने में महत्व है। वीरेंद्र जी, आपका स्वागत है और हिंदी का दर्शक पाठक आपसे यह जानना चाहेगा कि उपन्यासकार संजीव को यह पुरस्कार मिलने के बाद आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या है?
धन्यवाद अजय जी। संजीव जी हिंदी के श्रेष्ठ कथाकार हैं और विगत पांच दशकों से वो कथा लेखन कर रहे हैं और मैं समझता हूं कि हिंदी के किसी भी सम्मान या पुरस्कार से उन्हें सम्मानित किया जाना चाहिए या किया किया जा सकता है।
जी।
और यह जो पुरस्कार है sahitya academy का, यह पुरस्कार वो उनको बहुत देर से मिला। उनकी कई महत्वपूर्ण कृतियां पहले प्रकाशित हो चुकी हैं। सूत्रधार है, सावधान नीचे आग है, या और कई कृतियां, प्रत्यंचा है, तो फांस है। उन कृतियों के लिए उन्हें पहले ही सम्मानित किया जाना था और sahitya academy ने जो है अब उन पर ध्यान दिया है। तो यह करके मैं समझता हूँ sahitya academy ने भूल सुधार किया है। इससे संजीव के व्यक्तित्व में या संजीव के कृतित्व में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। sahitya academy ने जो है कुछ अपनी जो है पिछले दिनों जो उसमें गिरावट आई है, जो उसकी प्रतिष्ठा में कमी आई है, मैं समझता हूँ कि उसका एक भूल सुधार के रूप में इस, इस कदम को मैं मानता हूँ। और संजीव के लिए, संजीव के कथाकार के लिए ये कुछ अतिरिक्त जोड़ने वाला नहीं है ये पुरस्कार।
तो क्या यह सत्ता अपने बचाव के लिए ऐसे लेखकों को पुरस्कृत करती है और उसके इस मामले में व्यक्ति को लेकर आलोचनात्मक अपराध क्या कम हो जाते हैं?
देखिए, मैं सीधे सीधे ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि सत्ता का एक सुनियोजित एक प्रयास है इसको करने का या न करने का, लेकिन sahitya academy का पिछले दिनों का जो इतिहास रहा है और खासकर पिछले नौ दस वर्षों का, तो एक खास तरह की एक वैचारिक घेरे के अंतर्गत sahitya academy काम करती रही है। उसके जो कार्यक्रम हैं, उसके जो सेमिनार हैं या उसकी जो जो गतिविधियां हैं, उनमें जो है एक रुझान जो है एक खास तरह की वैचारिकता का रुझान आया है। और यही कारण है कि आपको पता ही है कि वर्ष 2016 में पुरस्कार वापसी अभियान भी हुआ था, क्योंकि sahitya academy ने कन्नड़ के बड़े साहित्यकार जो कि sahitya akademi पुरस्कार से सम्मानित थे, एम एम कलबुर्गी, उनकी हत्या के बाद जो है शोक सभा करना भी मुनासिब नहीं समझा था। तो हिंदी के लेखकों, साहित्यकारों और दूसरी भाषाओं के बहुत से लेखकों, साहित्यकारों ने Award Wapsi अभियान चलाया था, उन्होंने पुरस्कार वापस किए थे। तो आ, मैं समझता हूँ कि हो सकता है कि ये महज संयोग हो। जिस तरह की कार्यप्रणाली है sahitya academy की, वो एक सूची पहले बनवाती है, उस सूची के आधार पर एक निर्णायक मंडल होता है तीन सदस्यों का, वो निर्णायक मंडल इन सब चीजों को तय करता है। तो मेरे पास कोई इस बात का प्रमाण नहीं है यह कहने का कि ये सुनियोजित तरीके से अपनी छवि को सुधारने का काम sahitya academy ने किया है, लेकिन ये सही है कि जिस तरह के पुरस्कार दिए जाते रहे हैं, जिस तरह से पुरस्कार दिए जाते रहे हैं, उनमें संजीव एक बड़ा नाम है, एक महत्वपूर्ण नाम है और एक अविवादित नाम है। तो संजीव को सम्मान या पुरस्कार देने से इतना जरूर हुआ कि sahitya academy के इस पुरस्कार पर लगभग कोई सवाल नहीं उठ रहा है, क्योंकि संजीव को बहुत पहले मिल जाना चाहिए था। संजीव इसके लिए सर्वथा योग्य है। तो अगर ये कोई सुनियोजित प्रयास न भी हो sahitya academy का, तो भी sahitya academy की छवि सुधार का कुछ तो एक काम ये हुआ है इस पुरस्कार से।
जी, एक चीज और वीरेंद्र जी की अक्सर साहित्य अकादमी के पुरस्कारों में जातिवाद की चर्चा होती है। इस बार भी बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर जो संजीव को बधाइयां दे रहे हैं, उनमें से बहुत सारे लोगों का को वो उनकी जाति चिन्हित करके बता रहे हैं कि पहली दफा लंबे समय बाद किसी पिछड़े या संभवतः अति पिछड़ा समुदाय से हैं वो, इसकी चर्चा की जा रही है। क्या आपको लगता है कि यह भी एक महत्वपूर्ण पहलू है जिसकी तरफ अक्सर ही डिनाई किया गया साहित्य अकादमी की ओर से और एक जातिवादी अप्रोच रहा है?
देखिए, sahitya academy के पुरस्कारों का, खासकर हिंदी में जिस तरह से पुरस्कार दिए गए हैं, उसका जो इतिहास रहा है वो एक सच है कि एक सवर्ण मानस जो है काम करता रहा है। और ये अकारण नहीं है कि हिंदी का इतने श्रेष्ठ कथाकार फणीश्वरनाथ रेणु को ये पुरस्कार नहीं दिया गया, राही मासूम रजा को नहीं दिया गया, दूसरे अल्पसंख्यक समुदाय के लेखकों को नहीं दिया गया, अब्दुल बिस्मिल्लाह को नहीं दिया गया, राजेंद्र यादव को नहीं दिया गया, या जो है मुर्तहिया के लेखक प्रोफेसर तुलसी राम को, या ओम प्रकाश वाल्मीकि जो जूठन के लेखक हैं, यानी बहुत महत्वपूर्ण कृतियां हैं। बहुत तो एक जो एक पुरस्कारों में जन जनतांत्रिकता होनी चाहिए, जो समावेशित समावेशिता होनी चाहिए, उसका अभाव रहा है और इसका एक लंबा इतिहास रहा है। इसको देखते हुए अगर यह ध्यान जाता है कि अभी तक पुरस्कार जिस तरह से दिए जाते रहे हैं उनमें खास एक उच्च सवर्ण समुदाय के लोग या अभिजन समाज के ही लोग उसमें जो है आते रहे हैं, और जो व्यापक जो हाशिए का हाशिए के समाज से आए हुए लेखक हैं या हाशिए के समाज को केंद्रित करके जो लेखन करने वाले लोग हैं, उन उन पर ये सम्मान या पुरस्कार नहीं दिया गया।
जी,
इस कारण ये सवाल उठता भी है। और अगर संजीव को लेकर के मैं समझता हूँ कि संजीव देखिए उस तरह के लेखक नहीं है जिनको कि यह कहा जाए कि ये जाति विशेष से या समुदाय विशेष से या दलित या पिछड़ा या अल्पसंख्यक समुदाय से उनका उनकी पहचान नहीं बनती है। संजीव देखिए मुख्य धारा के लेखक हैं, तो एक मुख्य धारा के लेखक में उन्हें सम्मानित किया जाना चाहिए था, पहले ही सम्मानित किया जाना चाहिए था। और संजीव ने कभी भी इस बात का जो है न कभी दावा किया है और नहीं किया है। तो लेकिन अगर आज की जो परिस्थितियां हैं, जो सामाजिक परिस्थितियां हैं, सांस्कृतिक परिस्थितियां हैं, जो राजनीतिक परिस्थितियां हैं, उनसे यह इनकार नहीं किया जा सकता कि ये जाति का जो तत्व है ये एक कारक के रूप में मौजूद है। तो अगर कुछ लोग जो है इस पुरस्कार के साथ जो है यह तत्व भी जोड़ रहे हैं तो ये जो, तो उनका उनका जोड़ना स्वाभाविक।
गलत बात नहीं है। जी, एक तो इसी से बात वीरेंद्र सर निकलती है कि साहित्य संवेदनशीलता का सबसे बड़ा केंद्र होता है, या ये कहें कि उसी के जरिए साहित्य रचा जाता है।
वो वो जोड़ा जा सकता है वो।
संवेदनशीलता जाति और धर्म से ऊपर होती है। तो क्या साहित्यकारों की जो संवेदनशीलता थी अपने लेखकों को पहचानने की, आपने तमाम नाम लिए जो पिछले पांच सात दशकों के बड़े नाम हैं, जिनमें रेणु से लेकर राही मासूम रजा, राजेंद्र यादव और यहां तक कि संजीव भी, तो इनको पहचानने में इतनी देरी जो हुई साहित्य अकादमी को, या देरी हुई और वो लोग निकल गए इस दुनिया से ही चले गए, आखिरकार यह भी तो एक जाति का ही का ही असर रहा होगा कि वहां विवेक और संवेदनशीलता मारी जाती रही।
देखिए, <clears throat> यह एक अप्रिय सच है कि चाहे एकेडमिक संस्थान हो, विश्वविद्यालय हो या दूसरी जो स्वायत्त संस्थाएं हों, उन स्वायत्त संस्थाओं में जिन वर्गों का, जिन तबकों का जो बोलबाला रहा है, उनमें एक प्रच्छन्न मानस काम करता रहा है। वो प्रच्छन्न मानस देखिए अभी भी बार बार आता है कि विश्वविद्यालयों में जो भर्तियां होती हैं उनमें बहुत से भर्तियों पर जो कि दलित और पिछड़े समाज के होते हैं उनके लिए not found suitable करार दे दिया जाता है।
जी।
या अभी भी जो है एक उच्च जो सेवाएं हैं, प्रशासनिक सेवाएं हैं, उन प्रशासनिक सेवाओं में प्रतिनिधित्व नहीं है। लेकिन देखिए साहित्य पर यह ज्यों का त्यों नहीं लागू होता है। साहित्य जो है, जो जो भी लेखक है वो लेखक जो है एक व्यापक सरोकारों के साथ, व्यापक मानवीय सरोकारों के साथ, व्यापक सामाजिक सरोकारों के साथ लेखन करता है। और होना ये चाहिए कि जो sahitya academy या इस तरह की संस्थाएं हैं, इस तरह की संस्थाओं की जो पुरस्कार बांटने के तौर तरीके हैं, जो उसकी नियमावली है, उन नियमावली में एक जनतांत्रिकता होनी चाहिए और इस तरह की किसी चीज का कोई समावेश नहीं होना चाहिए। लेकिन आ, समाज के अंदर जो चीज प्रचलन में है वो लेखक उससे मुक्त है, यह नहीं कहा जा सकता। मैं एक बात यहाँ यह भी कहना चाहूंगा कि देखिए एक दौर ऐसा था, यानी कि प्रेमचंद के साथ, प्रेमचंद ने अपने लेखन के बारे में कहा ही था कि एक लेखक को वर्ण और वर्ग से मुक्त होकर के लेखन करना चाहिए, और उस प्रेमचंद स्वयं इसकी मिसाल थे। और जो प्रेमचंद की परंपरा जो आगे बढ़ी, चाहे वो यशपाल के माध्यम से हो, चाहे नागार्जुन या रेणु या दूसरे बहुत से लेखकों की है, तो वर्ण और वर्ग से मुक्त होकर के लेखन की परंपरा एक लंबे समय तक चली।
जी।
लेकिन मुझे लगता है, और उसी देखिए वर्ण और वर्ग से मुक्त होकर के लेखन की परंपरा का ही ये परिणाम था कि बहुत से लेखक जो कि सवर्ण जातियों के थे, जो उच्च सवर्ण जातियों के थे, उन्होंने दलित को केंद्र में रख करके लेखन किया। जैसे एक बहुत प्रमुख नाम है धरती धन अपना उपन्यास का, जगदीश चंद्र ने उस उपन्यास को लिखा था।
बिल्कुल, जगदीश चंद्र का जी।
तो वो एक दलित समुदाय को केंद्र में रख करके, या मदन दीक्षित ने लिखा था मोरी की ईंट, या गोपाल उपाध्याय ने लिखा, महाश्वेता देवी ने लिखा, और गोपाल उपाध्याय ने लिखा एक टुकड़ा इतिहास।
या महाश्वेता देवी ने लंबा लिखा है लगातार आदिवासियों की।
इस तरह बहुत सी रचनाएं ऐसी लिखी गई एक दौर में। तो जबकि जिसमें कि हाशिए के समाज की केंद्रीयता थी और जो लिखने वाले थे वो एक उच्च सवर्ण समाज की पृष्ठभूमि से आए हुए थे, लेकिन वो वर्ण और वर्ग से मुक्त थे। लेकिन ऐसा देखने में आ रहा है कि यह जो एक परंपरा थी, जब दलित लेखन का उभार हुआ, जब दलित वैचारिकी का उभार हुआ, जब दलित विमर्श का उभार हुआ, तो हिंदी के लेखकों का एक बड़ा वर्ग जो है ये, ये मैं समझता हूँ इस सोच का शिकार हो गया कि जब दलितों द्वारा कहा जा रहा है कि जो है प्रामाणिक लेखन दलित ही कर सकता है, तो मुख्य धारा के लेखन लेखकों ने अपने आप को उससे थोड़ा पीछे कर लिया। यानी कि वर्ण और वर्ग से जो लिखने की परंपरा थी वो परंपरा थोड़ी क्षीण हुई और हिंदी के जो मध्य मध्य वर्ग से आया हुआ लेखन लेखक था, जो उच्च वर्ण सवर्ण समाज का लेखक था, वो खाली मध्य वर्ग से आया हुआ ही लेखक नहीं था, बल्कि मध्य वर्ग के सरोकारों को से निर्देशित होकर के लेखन भी करने लगा। ये खासकर ये यह जो मैं प्रवृत्ति की, की बात कर रहा हूँ, ये मंडल के बाद की प्रवृत्ति है। मंडल के बाद जो हिंदी क्षेत्रों में मंडल और मंदिर की जो एक परिघटना हुई, उससे जो है लेखक और बुद्धिजीवी भी मैं समझता हूँ प्रभावित हुआ और यह स्वीकार किया जाना चाहिए कि जो एक परंपरा थी जाति और वर्ण से मुक्त होकर के लेखन की, वो परंपरा क्षीण हुई है। संभवतः इसी का परिणाम है कि पिछले कुछ वर्षों में अपवाद स्वरूप देखिए कुछ रचनाओं को गिनाया भी जा सकता है, तो उनको अगर छोड़ दिया जाए तो बृहत्तर मुख्य धारा के लेखकों का ध्यान जो है दलित समुदाय पर कम गया है।
एक सवाल सर इससे जुड़ता है और वह आगे बढ़ता है कि संजीव को जो चाहने वाले लोग हैं उसमें वामधारा के प्रगतिशील समाज के आप जैसे बहुत सारे लोग हैं देश में। वो लगातार इस बात की भी अपील कर रहे हैं कि जैसी सरकार चल रही है, जो लगातार लेखकीय संस्कृति, प्रतिरोध की संस्कृति पर हमले कर रही है, सजाएं दे रही है, एजेंसियों को पंगु बना रही है, वैसे में उनको पुरस्कार वापस कर देना चाहिए और नहीं लेना चाहिए। आपको क्या लगता है कि यह कितना कि, कैसी कै, कितनी बेहतर सोच है ये?
मैं समझता हूं कि इसमें व्यक्ति के निर्णय से ज्यादा महत्वपूर्ण है कि जो लेखक का जो बृहत्तर समाज है वो सामूहिकता में निर्णय ले या एक सामूहिक तरीके से सोच विचार करे। देखिए, मैं आपका ध्यान फिर आकर्षित करना चाहता हूं कि जब पुरस्कार वापसी का अभियान हुआ था तो उस पुरस्कार वापसी के अभियान में कुछ वाम संगठनों के भी ले, लेखक थे, कुछ वाम लेखक भी थे जिन्होंने कि पुरस्कार वापस नहीं किए थे और कुछ दूसरे लेखकों ने किए थे।
बिल्कुल जी, वापस भी की थी।
तो मैं सम, मैं समझता हूं कि आज देखिए, मैं यहाँ लेखक संगठनों की बात जरूर करना चाहूंगा कि हिंदी में जो तीन बड़े लेखक संगठन है, वाम लेखक संगठन, कुछ दूसरे दलित लेखक, हाँ, प्रगतिशील लेखक संघ, जनवादी लेखक संघ और जन संस्कृति मंच, ये संगठनों ने देखिए अपने जो उनके सदस्य हैं या जो उनमें नेतृत्वकारी जिनकी भूमिका है, उन पर ही ये अफसोस की बात है, ये चिंता की बात है कि ये अनुशासन नहीं लागू हो पाया है, नहीं लागू हो पाया पुरस्कार वापसी के समय कि वो अपने पुरस्कार वापस करें, और सबने वापस नहीं किए, कुछ ने वापस किए, कुछ ने वापस नहीं भी किए।
हम्म। प्रलेस, जलेस और जसम। जी
तो जब संगठन जो है इस तरह का कोई निर्णय ले पाने में असमर्थ है, तो हम किसी एक लेखक पर यह दबाव किस नैतिक आधार पर बनाएं?
जी।
यह हमारा व्यक्तिगत निर्णय हो सकता है कि हम पुरस्कार वापस करें या पुरस्कार वापस लें। ये बिल्कुल सही बात है कि इस समय सत्ता का जो नजरिया है, जो दमनकारी नजरिया है, जिस तरह से जो है मानवाधिकार कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी हुई है, लेखकों पर शिकंजा कसा जा रहा है, तमिल के लेखक पेरुमल मुरुगन के खिलाफ या कांचा इलैया या मलयाली लेखक एस हरीश, ये सारे लेखकों की रचनाओं पर प्रतिबंध लगाने की तैयारियां की गई हैं और उच्च न्यायालयों तक जो है उनकी पुस्तकों पर प्रतिबंध लगाने की मांग की गई है, जलसे जुलूस निकाले गए हैं उनके खिलाफ, पुलिस की कार्रवाइयां भी उनके खिलाफ हुई है। और और देखिए ये है कि यही वो दौर है जिसमें कि जो है चार चार बौद्धिकों की हत्याएं हुई हैं, पांच सारे दाभोलकर और कलबुर्गी और गौरी लंकेश की हत्याएं हुई हैं, और जाने कितने अभिव्यक्ति स्वतंत्रता पर कितने तेज हमले हैं। ये बिल्कुल सच है कि इस समय सत्ता का जो चरित्र है वो सत्ता का चरित्र जो है एक तानाशाही भरा है, जनतांत्रिक विरोधी है, और यह भी कहा सकता है कि इसमें जो संविधान के मूल्य हैं उन पर हमला है। तो हम लेखकों बौद्धिकों को का ये दायित्व है कि हम अपने जो है एक प्रतिरोध के अस्त्र के रूप में अपने लेखन को अपनाएं। तो इसमें हमारे लेखन का जो एक विषय वस्तु है वह भी होनी चाहिए प्रतिरोध की, और हमारा आचरण भी प्रतिरोधी होना चाहिए। यानी कि चाहे सत्ता की संस्थाओं द्वारा पुरस्कार लेना हो तो इस पे हमारा व्यक्तिगत निर्णय होना चाहिए। अब देखिए कई तरह की के विचार आ रहे हैं, कई तरह की आ रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये जो है एक उस लेखक विशेष पर छोड़ देना चाहिए।
छोड़ देना चाहिए।
और अभी मुझे ऐसा लगता है कि हिंदी समाज ने हिंदी का जो लेखकों के बीच में एक जो सांस्कृतिक जो स्थिति है, जो एक प्रतिरोध की जो एक स्थिति है, उसमें एक एकता नहीं बन पाई है। यानी कि चाहते सभी लोग, लेकिन एक जो एकता बननी चाहिए, जो दबाव बनना चाहिए, उस एकता दबाव से ये होता है कि अगर कोई व्यक्ति जो है उसके बाहर जा रहा है तो वो इंगित होता है, वो रेखांकित होता है। लेकिन आज की स्थिति में ऐसा नहीं है, तो ये एक आदर्श स्थिति नहीं है। तो मैं समझता हूँ ये लेखक पर ही छोड़ देना चाहिए और आदर्श स्थिति यही होगी कि लेखक जो है प्रतिरोधी प्रतिरोध की भूमिका का वर्णन करे अपने लेखन के द्वारा भी, अपने आचरण के द्वारा।
शुक्रिया आपका बातचीत के लिए। हमारे साथ बातचीत कर रहे थे हिंदी के चर्चित आलोचक Virendra Yadav. हम बातचीत कर रहे थे संजीव को मिले मुझे पहचानो उपन्यास पर, जिनको साहित्य अकादमी मिला है। उन्होंने कई बातें बहुत क्लियर कट कही। सबसे बड़ी बात पुरस्कार वापसी पर कही कि लेखक पर छोड़ देना चाहिए। दूसरी बात यह भी कही कि आपका लेखन और आपका व्यक्तित्व भी प्रतिरोधी होना चाहिए। सिर्फ पुरस्कार वापसी से बात नहीं बनती है, टोकनिज्म से बात नहीं बनती है। और तीसरी यह भी बात है कि लंबे समय बाद अगर पिछड़ा, अति पिछड़ा समाज को, दलित समाज को इस तरह के पुरस्कार मिल रहे हैं तो वह एक सुधार भी है, एक एंट्री भी है। और संजीव जैसे लोकप्रिय साहित्यकार को यह पुरस्कार मिलना अपने आप में महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि वह उस समाज को रेखांकित करते हैं जिस समाज में सबसे ज्यादा प्रतिरोध की संस्कृति का क्षरण हुआ है। और यह सरकार जिसको कह रहे हैं कि अभिव्यक्ति की आजादी पर तालाबंदी कर रही है, उसका असर भी उसी इलाके, उसी क्षेत्र में, उसी समाज में है। शुक्रिया आपका बातचीत के लिए, धन्यवाद।
The Mooknayak जनवादी पत्रकारिता करता है। यह संविधान, लोकतंत्र और सामाजिक न्याय पर चलने वाला चैनल है। अगर आप भी चाहते हैं The Mooknayak हमेशा हाशिए पर खड़े लोगों की आवाज़ बुलंद करता रहे, बेजुबानों की पीड़ा दिखाता रहे, तो सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करने वाला लिंक आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, साथ ही डिस्क्रिप्शन में जाकर भी आपको ये लिंक मिलेगा, जहां पर जाकर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं और हमारे काम को आगे बढ़ा सकते हैं।